Hello everyone, uh, very good morning to all of you. Welcome to the Law Entrance channel of Adda247. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जो भी यहाँ पे लॉ एस्पिरेंट है, स्पेशली जो क्लास ट्वेल्थ के पास आउट हैं और जिन्होंने पिछले साल यानी कि दिसंबर 2022 में जिस स्टूडेंट्स ने CLAT 2023 का एग्ज़ाम दिया था, तो जिनका एनएलयू में सिलेक्शन नहीं हुआ है वो काफ़ी निराश हो गए हैं। लेकिन देखिए, Delhi University जिसमें हर बच्चे की चाहत होती है एंट्री करने की, दोबारा से एक बोला ना, जैसे अंधेरे में एक उजाला, ये आप लोगों के लिए उजाला है उन कैंडिडेट्स के लिए जिनका CLAT के थ्रू एनएलयू में एडमिशन नहीं हुआ। सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स, आई थिंक डब्लू मेरे पिछले साल का कैंडिडेट है, तो बेटा आप लोगों के लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है Delhi University इस साल से, अब ये बिल्कुल 100% ट्रू हो चुका है, इस साल से 5 ईयर एलएलबी को स्टार्ट करने जा रहा है, जिसमें एडमिशन CLAT 2023 के जो बच्चे हैं जिन्होंने फॉर्म फिल किया था उनके लिए है। मतलब सिर्फ यहाँ पे CLAT एस्पिरेंट फॉर्म को फिल कर सकते हैं। फॉर्म का डेट कब आएगा तुरंत निकिता मैम आप लोगों को यहाँ पे इन्फॉर्म कर देंगी। आप प्रदीप बेटा, आप देखो प्रदीप बेटा, यहाँ पे जो भी नंबर होगा, जो भी मेरिट लिस्ट निकलेगा, हम एक एक इंफॉर्मेशन आप लोग को Adda247 की तरफ से मिलेगा। निकिता मैम का भी प्रॉमिस है। लेकिन ये बहुत खुशखबरी की बात है कि Delhi University BA LLB honours और BA BBA LLB honours, मतलब अगर आप लोग चाहे साइंस स्ट्रीम के हैं, आर्ट स्ट्रीम के हैं, ह्यूमैनिटी स्ट्रीम के हैं, आप लोग कोई सी भी स्ट्रीम के हैं बेटा, आप लोग चाहे तो BA LLB course में अगर आपका मेरिट लिस्ट में नंबर आया तो आप ये भी कोर्स कर सकते हैं, चाहे तो बीबीए का कोर्स भी कर सकते हैं। दोनों में क्या डिफरेंस है सब आप लोग को निकिता मैम यहाँ पे बताएँगी। Okay, thank you so much Pulkit ma'am, मैंने फॉर्म भर दिया है CLAT का, बहुत बढ़िया। तो भाई इस चीज़ से हमें क्या सीखने को मिलता है, अब जो CLAT 2024 के लिए बच्चे फॉर्म भर रहे हैं ना, अब यार प्लीज़ आप लोग भर दीजिए। अगर उम्मीद है कि CLAT में नहीं हुआ ना तो Delhi University से बेस्ट कॉलेज कुछ हो नहीं सकता है। सो, इसीलिए यहाँ पे जो भी कैंडिडेट्स हैं आप देख सकते हैं, कल ही आप लोग का नोटिफिकेशन आया है, हम लोगों ने कल ही इसको रात में कम्युनिटी में पोस्ट कर दिया था और आप देख सकते हैं प्रॉपर ऑफिशियल नोटिफिकेशन है आप लोगों का यहाँ पे। एग्जैक्टली बेटा नलिनी, मैं एक एक चीज बता रही हूँ, ध्यान से सुनना। तो ये बेटा आप लोगों का एडमिशन है, अभी 2023 चल रहा है, तो इस साल से शुभारंभ होने जा रहा है Delhi University में 5 ईयर लॉ, यानी कि जो क्लास ट्वेल्थ के बच्चे हैं और जो क्लास ट्वेल्थ के पास आउट स्टूडेंट हैं, <coughs> एक और कॉलेज ऐड हो गया 5 ईयर लॉ करने के लिए। अभी तक हमें CLAT, J M I, A M U, SLAT, M S C T ये सब कॉलेज मालूम था। अब हम बोलेंगे डी यू से भी हम 5 ईयर का लॉ कर सकते हैं। आ, मैम एडमिशन कैसे होगा सी यू टी से? अरे नहीं मुगल बेटा, मैंने आपको क्या बोला, ध्यान से सुनो। द Faculty of Law, क्या लिखा है आप लोग का? The Faculty of Law University of Delhi has introduced a 5 year integrated law course that is BA LLB honours. कौन सा कोर्स आप लोग का स्टार्ट कर रही है? सबसे पहला BA LLB honours और दूसरा क्या है? BBA LLB honours. यानी कि अगर आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ में, ध्यान से सुनिएगा, क्लास ट्वेल्थ में जैसे मैं अपना पर्सनली बताती हूँ, मेरा साइंस स्ट्रीम था, मैंने मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री लिया था, लेकिन मैंने क्या किया है, BA LLB honours किया है। ये मेरा भी कोर्स का नाम है। अब मेरी मर्जी, मुझे जैसे देखो इन सब 5 ईयर में क्या आप लोगों का बेसिक इसका क्या पढ़ाया जाएगा, जैसे आप लोग के जो बीए के सब्जेक्ट्स होते हैं ना, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, साइकोलॉजी, ये सब पढ़ाया जाएगा बीए में। और बीबीए में सब्जेक्ट क्या होता है, आप लोगों के कॉमर्स के सब्जेक्ट होते हैं। तो अगर आपका इंटरेस्ट थोड़ा बिजनेस लाइन में है कि लॉ करने के बाद मुझे सीए का भी मैं करूंगा, मैं सीएस भी बनूंगा, ये ले सकते हो। अदरवाइज आप BA LLB लीजिए यहाँ पे, अदरवाइज आप लोग BA LLB यहाँ पे ले सकते हैं। सिंपल सा कोर्स है। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी ये दोनों कोर्स करा रहा है इस साल से। देखो ध्यान से, The Bar Council of India in its letter dated 26/7 has accorded its approval for 60 seats for BLLB and 60. यानी कि क्लास 60 सीट है आप लोगों का BA LLB honours के लिए और 60 सीट है BBA LLB honours के लिए, यानी कि टोटल सीट जो आप लोगों का यहाँ पे है 120 सीट्स है। क्लास 120 सीट्स। तो आप लोगों का दिल्ली यूनिवर्सिटी इस साल 120 सीट से स्टार्ट करेगा। भगवान से बस प्रेयर करिए कि आप लोगों का जिनका देखो 5 6 7 हजार रैंक है CLAT में ना, उम्मीद है इन बच्चों का यहाँ पे सबसे पहला प्रायोरिटी दिया जाएगा। मैम इसमें CLAT के स्कोर कार्ड की भी बिल्कुल भाई बिल्कुल। मैम 3 दिसंबर को जो CLAT देंगे, अरे बिल्कुल अर्चना बेटा, अब यही चीज़ तो आपको सीखना है। जो बच्चे इस साल दिसंबर में CLAT का फॉर्म भर रहे हैं, दिसंबर में एग्जाम देंगे, तो आप लोगों के लिए भी नेक्स्ट ईयर डीयू का फॉर्म निकलेगा, that is for 5 year law integrated course, that's it. Okay class, तो I hope so आप लोगों को यहाँ पे ये चीज समझ में आ गया होगा, राइट।
सो, अब चलते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्या है आप लोगों का देख सकते हैं that admission to what is this? Admission to BLLB and BBLLB shall be based on the merit CLAT UG 2023, यानी कि जिसने CLAT UG का एग्जाम 2023 का दिया है, यानी कि पिछले साल का एग्जाम, तो ये बच्चे भर सकते हैं इसको। मतलब एक एक चीज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे so that you can easily understand the things. Okay, एक एक चीज हम लोग डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो CLAT 2023 के बच्चे जो निराश थे ना, अब I think वो लोग निराश नहीं होंगे, उनके लिए उम्मीद की किरण यहाँ पे जग गई है। उनके लिए यहाँ पे उम्मीद का किरण क्या है, जग गया है। अब देखिए आप लोग का नेक्स्ट क्या है, the classes will be held. अब देखो आप लोग का इसमें क्लास कहाँ पे होगा, the class will be held at faculty of law, Kanan Bhawan, north campus, university of Delhi. मतलब यहाँ पे आप लोगों का क्या है, जगह का नाम है जहां पे आप लोगों का कोर्स किया जाएगा। द ऑनलाइन एप्लीकेशन, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है class, the online application for admission for B L L B and B B L L B course will be announced by university soon. यानी कि बहुत जल्द आप लोगों का क्या किया जाएगा, बहुत जल्द बताया जाएगा कि यहाँ पे कब से फॉर्म ओपन होगा और आप लोग को फॉर्म फिल करना है। तो बट ऑब्वियस CLAT का स्कोर पूछा जाएगा कि आपके स्कोर कितने आए हैं, रैंक कितने आए हैं, फिर मेरिट लिस्ट निकाला जाएगा और मेरिट लिस्ट के बाद आप लोगों का सिलेक्शन होगा। मैम अभी निकाल सकते हैं क्या स्कोर? बिल्कुल सोनिया, स्कोर कार्ड को निकाल के रख लीजिए। कभी भी Delhi University में, मतलब मान के चलिए आप लोगों का जो सेशन है ना, मे बी सितंबर अक्टूबर से स्टार्ट हो सकता है। अब पूछिए मैम ऐसा क्यों? क्योंकि देखो जो बच्चे डीयू का थ्री ईयर का लॉ करना चाहते हैं ना, तो हमें मालूम है इसके लिए सीयूईटी पीजी का एग्जाम देना होता है। अभी रिजल्ट भी आ गया है, तो मतलब जो थ्री ईयर का सेशन है ना आप लोगों का पंद्रह अगस्त के बाद से शुरू होगा और आप लोगों का भी उम्मीद है कि पंद्रह अगस्त के बाद से फाइव ईयर का कोर्स स्टार्ट हो जाएगा Delhi University में। सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, this is the best opportunity, do not lose. तो अब मैं च-, आपको कहना चाहूंगी, जो स्टूडेंट इस साल CLAT का एग्जाम देंगे दिसंबर में, जो कि तीन दिसंबर को आपका एग्जाम है, तो बेटा आप लोगों के लिए भी उम्मीद की किरण जाग गई है कि अब हम लोगों के पास एक नेक्स्ट ऑप्शन भी है। CLAT के स्कोर के थ्रू मैं Delhi University फाइव ईयर में भी एडमिशन ले सकता हूं या ले सकती है।
ओके क्लास, सो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं ये मैंने आप लोग को बता दिया यहाँ पे। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे आप लोग को बताना चाहती हूँ, अगर आप लोगों ने अभी तक CLAT का फॉर्म नहीं भरा है तो फटाफट पहले CLAT का फॉर्म भर लीजिए। अरे अभी रुक जाइए बेटा, अभी सब कुछ वन बाय वन करके आएगा। डीयू यूनिवर्सिटी अभी एप्लीकेशन फॉर्म ओपन नहीं हुआ है। अगस्त से किस स्टूडेंट को पढ़ाएंगे मैम? अरे निखिल बेटा, अगस्त से फर्स्ट सेमेस्टर स्टार्ट होगा ना तुम्हारा, अगस्त से फर्स्ट सेमेस्टर स्टार्ट होगा। तुम 5 ईयर लॉ करने जा रहे हो, तुम्हारे 10 सेमेस्टर्स होंगे, तो अगस्त से स्टार्ट होगा। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में तुम्हारा फर्स्ट सेमेस्टर हो जाएगा। पूजा 2643 रैंक है, रिजर्वेशन में क्या आ सकता है तुम्हारा? बिल्कुल आ सकता है। Rao Ashish Yadav, DU affiliated college नहीं, प्रॉपर Delhi University का लॉ जो Faculty of Law है वहां से आप लोग का पढ़ाई होगा। आ, रिया गुप्ता, अभी मैंने बोला बेटा डीयू सिर्फ CLAT का स्कोर ले रहा है, आईलेट का नहीं ले रहा है। That's it. आप लोगों के कितने कितने स्कोर हैं आप लोग कमेंट बॉक्स पे लिखते रहिएगा, मैं आपको रिप्लाई करूंगी कि आप लोग का एडमिशन Delhi University में हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो सबसे पहले इस चैनल को आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ये जो आप लोग का इन्फॉर्मेशन है डे बाय डे जैसे जैसे आएगा मैं आपको बताऊंगी, और बहुत जल्द मे बी 15 अगस्त से पहले आप लोग का एप्लीकेशन फॉर्म Delhi University का आ जाए, तो इस चैनल को फटाफट जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। लास्ट से डेट CLAT, आ, मुगल बेटा आप लोग का CLAT का फॉर्म फिलअप का लास्ट डेट 3 नवंबर है, तो अभी आपके पास अगस्त, सितंबर, अक्टूबर 3 महीना बाकी है। CLAT का फॉर्म आराम से भरिए और आज से ही CLAT का तैयारी शुरू कर दो। सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स है ना, ये आप लोगों का जो CLAT का बैच है, और पहले Adda247 ऐप को ओपन कर लो। यहाँ पे आप लोग क्या करोगे, ऑल कोर्सेज पे क्लिक करके यूजी एंट्रेंस पे क्लिक करो और यहाँ पे लॉ एंट्रेंस पे क्लिक करके CLAT पे क्लिक कर लीजिए, और ये आप लोगों का CLAT का बैच है। अब कुछ भी आप लोगों को सोचना है ही नहीं। मैम सीयूईटी वाला एडमिशन ले सकते हैं क्या? नहीं बेटा, बिल्कुल नहीं। बलवंत कुमार सीयूईटी वाले बच्चे नहीं ले सकते admission. I am extremely sorry बेटा। सीयूईटी के बच्चे Delhi University 5 ईयर में नहीं ले सकते बेटा, क्योंकि सीयूईटी में बीएचयू, एयू, यही सब कॉलेज आप लोग के मर्ज हैं। एक्सट्रीमली सॉरी। लेकिन ऐसा हो सकता है फ्यूचर में कि जब Delhi University का 3 ईयर का एग्जाम सीयूईटी के थ्रू है, तो क्या पता फ्यूचर में सीयूईटी यूजी के थ्रू हो जाए 5 ईयर का। लेकिन अभी सिर्फ CLAT बोला है, अभी सिर्फ आप लोग का CLAT बोला गया है। तो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, ये आप लोग का CLAT का हसल बैच है। अब तो आंख बंद करके आप लोगों को ये बैच लेना चाहिए और फटाफट इसका फॉर्म फिल करके CLAT की तैयारी शुरू कर दीजिए। सो, जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, बस बाय नाउ पे क्लिक करो और आपको कूपन कोड डालना है बेटा, सिर्फ और सिर्फ कूपन कोड क्या डालोगे, याद रखिएगा Y391P। जैसे ही Y391P डालेंगे आप देख सकते हैं आप लोगों के लिए हमारा डिस्काउंट 77% हो गया है। 77% आप लोगों का डिस्काउंट है इस बैच में। घर बैठे क्लास लीजिए, डाउट्स पूछिए, रिकॉर्डेड सेशन रहेगा। और चौथा आप लोगों का जो भी आप लोग का मॉक पेपर है, 20 मॉक पेपर दिए जाएंगे, ई बुक्स मिलेगा। और एक और चीज़ है आप लोगों के लिए, वो भी बहुत बेनिफिशियल है, CLAT का नहीं 5 ईयर का MAHAPACK। जो भी यहाँ पे बच्चे हैं, ये हम लोगों ने लॉ का MAHAPACK निकाला है भाई, लॉ का MAHAPACK। इसका मतलब है फ्यूचर में आप लोग CLAT का एग्जाम दोगे, आईलेट का दोगे, MSCT का दोगे, JMI का, दिस वन AMU का, जो भी आप लोग 5 ईयर का एग्जाम दोगे ना, इस LAW MAHAPACK में सारे बैच आप लोगों को मिलेंगे। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करो, सेम कूपन कोड अप्लाई करो। एक साल तक इसमें से हम एक साल में जितने भी बैच बनाएंगे ना, सारे बैच आप लोगों को यहाँ पे मिलेंगे। तो इसका दाम 18,000 बिल्कुल नहीं है। सेम कूपन कोड अप्लाई करिए Y391P, अप्लाई पे क्लिक करो, 17,000 का बैच है, एक साल के लिए आप लोगों के पास रहेगा। मैम स्कोर कार्ड निकालना भी दिखा दीजिए। आ, सोनिया बेटा, CLAT का स्कोर कार्ड निकालना है आपको बेटा, तो CLAT के वेबसाइट में आपको जाना पड़ेगा। यहाँ पे ना CLAT का वेबसाइट देखो, CLAT, ये देखिए CLAT का वेबसाइट जाइए। अगर आपको CLAT का 2023 का स्कोर, तो ये CLAT का वेबसाइट है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे सोनिया लिखा हुआ है click here to go CLAT 2023 website, यहाँ पे क्लिक करो। अब ये देखो CLAT 2023 का आप लोग का निकल गया, तो यहाँ पे CLAT 2023 पे क्लिक करो और यहाँ पे देख सकते हैं ये आप लोग का प्रोविजनल लिस्ट है, अलॉटमेंट लिस्ट, सब कुछ आप लोग का 2023 का दिया है। देखो यहाँ पे ध्यान से हर एक चीज आप लोगों का गिवन है 2023 के बारे में। सो ये आप लोगों को मैंने ए टू जेड यहाँ पे बता दिया। भूपेंद्र बेटा, इसका इंफॉर्मेशन की Delhi University कितना मांगेगा स्कोर, ये बेटा कुछ दिनों में आप लोगों को इन्फॉर्म हो जाएगा। सो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, सेशन को देखते रहिए। और कल, कल 10:30 बजे जो करंट अफेयर से आप लोग घबराते हैं ना, तो कल आप लोगों का करंट अफेयर का सेशन होने वाला है, जहां पे 3 मंथ का करंट अफेयर कवर होगा। Do not forget to see the session at 10:30 AM sharp. Is that okay?
ओ मैम, Delhi University में हॉस्टल फैसिलिटी है क्या? बिल्कुल है। Delhi University में प्रॉपर अगर आप लोग का मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आप लोगों का हॉस्टल फैसिलिटी होता है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट होता है आपका। बाप रे, सैंतीस हजार जनरल कैटेगरी मिस आराध्या दोबारा से CLAT का एग्जाम दीजिए, बिल्कुल चांस नहीं है। नोएडा इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी में अगर आपको लॉ करना है तो डायरेक्टली एडमिशन ले सकते हो, प्राइवेट में डायरेक्टली एडमिशन लिया जाता है। ओके गाइस, सो जो भी यहाँ पे कैंडिडेट्स हैं, आई होप सो आप लोग समझ गए होंगे। So conclusion of this session is that CLAT 2023 यानी कि जो पिछले साल CLAT का एग्जाम दिए थे, आप लोगों के लिए सुनहरा मौका है। अब आप लोग डीयू के वेबसाइट को देखते रहिएगा, Faculty of Law, जहां पे आप लोगों का BA LLB honours और BBA LLB honours इस साल से शुरू होने वाला है। Bye bye.